तो नमश्कार दोस्तों मैं हूँ मंदीप और आप देख रहे हैं मंदीप व्लॉग्स तो जैसे आपको मौलूम है हम्मारे चैनल पे हमने टूल्स की सीरीज स्टार्ट की हुए है जिसमें हम हर किसम के हर ट्रेड के टूल्स का रव्यू कर रहे हैं डेटेल में तो उसी सीरीज में हम आज इक नए टूल के साथ आपके सामने आए हैं तो आज हम जो टूल का रिव्यू करने जा रहे हैं वह इंपक्ट ड्रिल जो की ब्लैक एंट टाईगर ब्रैंड की ड्रिल है तो इसके बारे में मैं आपको डेटेल में इस वीडियो में जानकारी दूँगा ब्लैक एंड टाइगर ब्रैंड के काफी प्रड़क्ट हमारे चैनल पे पहले भी रिव्यू किये हुए है और काफी रनोन और भ्रोसे मन्द प्रड़क्ट है ये तो जब तक दोस्तो मैं ड्रिल को अन्बॉक्स करता हूँ तब तक अगर आप चैनल पे पहली बार आए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ दिये गए हुए बेल आइकोन को ज़रूर प्रेस करें और वीडियो अच्छा लगे लास सक देखें वीडियो अच्छा लग जैकन टाइगर की और काफी मैंने ड्रिल देखी है मैं आपको निकाल के भी दिखाता हूँ और काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी की यह इंपेक्ट ड्रिल है तो यह 13 mm साइज में यह दोस्तों ड्रिल है तो पहले बॉक्स से ड्रिल को बाहर निकालते है तो दोस्तों दी गी है कि यह कैसे वर्क करेगी तो अगर आपको जरूरत है तो आप इसको देख सकते हैं उसके बाद स्टेविल्टी के लिए और अच्छी ग्रिपिंग के लिए हमें किस हैंडल मिलता है इसके साथ और दोस्तों यह हमारा मेनी यूनिट एक की है जो इसके चक में आम कोई भी बर्मा या बिटर फिट कर रहे हैं तो उसके लिए और यह हमें एक डेप्ट गेज साथ में मिलती है ठीक और अब बात करते हैं हमारे मेन यूनिट के बारे में तो दोस्तों हम अपनी जरूरत के हिसाब से इस हैंडल को भी यहां पर अडियस्ट कर सकते हैं तो मैं आपको पहले वह भी इसके साथ फिट करके विताता हूं उसके बाद हम इसको कम्लीड करने के बाद इसके बारे में बात करेंगे तो दोस्तों यह हमारा मेन यूनिट जो है त्यार हो गया है तो बात करते हैं पहले तो इसके बिल्ड कोवाल्टी के बारे में तो काफी अच्छी इसकी कै 2015 कोवाइटि है यहा पे हमें रबड का गेप अधर मिलता है ति कंवाल के चलाने के लिए बहुत बना देता है यहां की जो तो प्लास्टिक बॉडिय है और काफी अफ हैवी प्लास्टिक है और फ्रंट में हमें मिलता है handle जो इसको अच्छे से ड्रिल करते समय ग्रिप करने के लिए और यह जो आप देख रहे हैं यह है depth gauge हम जितने भी mm का सुराख अगर चाह रहे हैं मारना तो उस हिसाब से हमें इसको यहाँ पे adjust कर सकते हैं और यहाँ पे हमें एक scale देखने को मिलता है और बहुत ही easy है इसको operate करना भी हमने जैसे यहाँ पे लगा दिया और यह switch को छोड़ने के बाद यह लॉक हो जाता है उसी point पे तो जितनी में depth पे हमने hole करना है तो उस हिसाब से हम इसको adjust कर सकते हैं तो दोस्तों यह impacted delay जो reverse और forward दोनों functions में आती है यह इसका reverse और forward का switch है यहाँ से हम इसको adjust कर सकते हैं और उपर की बात करें तो यहाँ हमें दो जो इसके speeds adjust करने का point है वो मिल जाता है और बात कर रहे हैं इसके trigger की तो trigger काफी easy accessible trigger है और काफी बड़ा trigger है आप देखने में तो जैसे हम trigger देख है और काम करते time इससे काफी easy हो जाता है और यह भी जो इसका reverse और forward का action switch है वो काफी comfortable है जैसे हम इसी तरह काम कर रहे हैं और उसी point से हम इसको adjust कर सकते हैं तो अभी मैं आपको इसका एक बार live demo भी दोंगा इसको चलाके देखेंगे तो किस तरह चलती है और यह रही इसके चक को main key जो चक में हम कोई भी बर्मा या bit यूज़ करेंगे तो उसको lock करने के लिए तो बात यहां पर हम इसके code के भी करेंगे तो काफी अच्छी length है code की तो जिस तरह कोई भी काम कर रहे हैं basically हम अगर इसको घर के काम के लिए भी रखते हैं जा professionally भी यूज़ करना चाते हैं यह pro series का product है तो आप wire की length देख सकते हैं काफी अच्छी length है इसकी और यहां पर आपको की hold करने का हमें जो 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 इसकी चक की मिलती है साथ में तो उसको hold करने का point भी यहां पर मिलता है तो हम इसको यहां पर safely हमारी की भी कहीं नहीं जाएगी इसको यहां पर adjust कर सकते ह तो अभी मैं आपको इसकी working और इसकी 29 वगरा मोटर की उसके बारे में बताऊंगा और आप देख सकते हैं यहां पर black and tiger की branding हमें दोनों तरफ मिलती है और काफी भ्रोसे मंद product है यह brand काफी अच्छा brand है अगर बात करें हम इसकी motor की तो साड़े 800 watt की इसकी दोस्तों motor है और होगा और अगर हम बात करते हैं इसके जो frequency है यह जो वोल्टेज पर चलेगी तो 220 जो 50 हर्ट का हमारा basic है उसी पर यह चलेगी उसी पर अपरेट होगी और अब इसकी working के बारे में भी आपको मैं बता रहा हूं तो दोस्तों बात करते हैं इसके हम पहले तो जैसे मैंने आप मूड के तो अठाइस हो और rotations पर मिनिट में हमें यह produce करके देता है तो दो गेर्स हमें यहां पर देखने को मिलते हैं इस तरफ तो पहले आप मैं आपको sound चेक करवाता हूं तो यह इसका दो स्कूरूड्राइबर मूड है तो अम इसको और लो करना है तो उस हिसाफ़े को गेर्स का यूज करके लो कर सकते हैं तो यह जो आप प्रिगर में सीच देख रहे हैं तो इस से हम इसकी स्पीड को ज़्यादा और कम कर सकते हैं तो जैसे मैंने यहां पर इसको फुल पेड स्थकर दिया तो और इसमें अगर मैं हाइर गेर पर लगाता हूं तो साउंड और अच्छा और बढ़ जाएगी तो हमने जिस तरह का भी कॉंक्रेट में मैटल में ठीक किसी भी सर्फेस पर होल करना है तो काफी पावरफुल यूनिट है यह साड़े आट सो वाट की इसमें मोटर है तो काफी यूनिट पावरफुल है यह तो अभी बात करते हैं दोस्तों इसके रिवर्स और फॉर्वर्ड एक्शन के बारे में और वह भी स्विचेज जो हैं काम करते टाइम काफी कमफेटेबल और इजी एकसेसिबल स्विचेज हैं तो जैसे हमने कोई भी सुराक होल लेना है तो व यूनिट है इसका जो प्राइज है इंदृ बिखना ब्राइन के बारे मेर्रें चाहते हैं तो हभी साथ कॉल करके वर्ट सठे करें चेक कर सकते हैं तो ये था दोस्तो आज का वीडियो और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़ूर करना और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ये गवे बेल आइकोन कोब भी प्रेस करदेना ताकि इस और टोल की रवीव की वीडियो में तिल देन गुडबाई